समस्कार स्वागेता अपका नीर्स्थिंक में मैं हुरंजीता पठारे देश में कोरोना संक्रमन के मामले तेजी से बढ़ रहे है ऐसे में एक चौकाने वाली ख़बर सामनी आई है कोरोना के 270 मरीज लापता हो गए है जैसे जैसे कोरोना के मामले बढ़ रहे है वैसे वैसे ही संक्रमितों के लापता होने के मामले भी लगातार बढ़ रहे है इससे पुलित प्रशासन की नींदे उड़ी हुई है फलिदाबाद के बाद अब गुरुग्राम में भी कोरोना संक्रमित मरीज लगाता लापता हो रहे है गुरुग्राम में 24 जून को 200 संक्रमित मरीजों के लापता होने की चौंकाने वाली खबर सब के सामने आई थी लेकिन अब ये संक्या 270 तक पहुँच चुकी है 270 कोरुना के मरीज मिल नहीं रहे इसके लिए 5 नीजी लैब को काम में लापरवाही बरतने का नोटीस जारी किया गया था इस मामले में जिला के चीफ मेडिकल अधिकारी विरेंदर यादब का कहना है कि लापता संक्रमित मरीजों का आखड़ा 200 के पार चला गया है और ऐसे मामले लगातार जो बढ़ रहे हैं उसमें मरीजों के जो संक्रमित मरीजों के लिस्ट गुरुगराम फुलिस को अब सौप दी गई है संक्रमित मरीजों के CDR के आधार पर उन्हें ढूड़ा जा रहा है अधिकारी ने आगे बताया कि बहुत से संक्रमित मरीजों ने अपने नमबर बंद कर दिये हैं या फिर आरोग्य सेतु एप को ही अनिंस्टॉल कर दिया जिसके बाद विभाग को ऐसे तमाम लोगों को तलाशने में चुनोती का सामना करना पड़ रहा है अब ऐसे 270 संक्रमित मरीजों के लिस्ट जो पुलिस को सौपी गई उनके आधार पर जल्द से जल्द मरीजों को निकालने का ढूंड कर निकालने की कोशिशे तो की जा रही है इसके साथ ही यह भी जांच की जाएगी कि लापरवाही विभागी है या फिर संक्रमित मरीजों की है आगेर ऐसा क्यों हो रहा है क्या अस्पिताल वाले उनके साथ अच्छे से पेश नहीं आ रहे हैं या ऐसा क्या डर है मरीजों के मन में कि वे लगातार वहां से भाग रहे हैं क्योंकि पूरे देश से तो ऐसे मामले नहीं आ रहे हैं बिदाबाद गुलोग्राम जैसे जगह से ऐसे मावले सामने आ रहे हैं यानि कि वहां पर कुछ न कुछ खामी हो सकती है वहां के लोगों के भीतर कुछ ऐसे मैसेज कुछ ऐसे संदेश पहल चुके होंगे जिनकी वजह से वे लोग डरे हुए हैं आखिर इस बात का कि किस बात का उने डर है या इन सब के पीछे क्या कारण है इस बात की तहे तक जाना बहुत जादा जरूरी है तभी पता चल पाएगा कि आखिर संक्रमित मरीज भाग क्यों रहे हैं क्योंकि संक्रमित मरीजों के भागने के साथ ही कोरोना के मामले और जाद बढ़ते जाएंगे ये मरीज जिन जिन लोगों के संपर्क में आएंगे उन लोगों के संक्रमित होने की संभावना बहुत जाद बढ़ चाहिए इसलिए सबसे पहले तो इन्हें डूंदा जाना चाहिए और जो भी मरीज मिलते हैं उनके साथ अच्छे से पेश आकर उनसे प क्रणा सुम हो एज छिसलिए से चितमूइला बहुत भी मिलते हैं आकर जाएंगे ये जिन लोगों के साठक हैं जाएंगे ये ही principle कि एुम कैसे जाह AGं स समय sek criक जाएंगे फटूर के समय हा Tem Darkness